अभी अभी गहलोत जी ने एक बात बोली और मैं उनसे सहमत हूं, मगर मैं उसमें एक चीज़ जोड़ना चाहता हूं। गहलोत जी ने कहा कि जो हमारे media है वो अपना काम नहीं कर रहे हैं, जो चौथा स्तंभ का काम होता है, जिम्मेदारी होती है, उसको पूरा नहीं कर रहे हैं। वो सही बोल रहे हैं, मगर यहाँ जो हमारे media के मित्र आए हैं, और मैं यहाँ कहना चाहता हूँ क्योंकि जो लोग भीड़ में हैं आपको गलतफहमी नहीं होनी चाहिए, ये इनकी गलती नहीं है, ये अपना काम करने की कोशिश करते हैं, ये रिपोर्टिंग करने की कोशिश करते हैं, मगर इनके जो मालिक हैं इन्होंने इनके पीछे एक लगाम सी बांध रखी है, तो ये अपना काम पूरा नहीं कर सकते हैं। तो गलती इनकी नहीं है, ज़रूर ये थोड़ा और कर सकते हैं और करना चाहिए, मगर इनका कंट्रोलर, इनका रिमोट कंट्रोल, जैसे टीवी का रिमोट कंट्रोल होता है, वो इनके, देखिए मुस्कुरा रहे हैं ये, वो इनके हाथ में नहीं है, वो इनके जो मालिक हैं उनके हाथ में है, और सरकार में जो आपका दिल्ली में राज करते हैं उनके हाथ में है। तो ये मैं अशोक गहलोत जी की बात को थोड़ा मैं थोड़ा बढ़ावा देना चाहता था। हिंदुस्तान के सामने दो तीन बड़े मुद्दे हैं। सबसे बड़ा मुद्दा बेरोजगारी का और महंगाई का। जो बेरोज जो रोजगार देने का सिस्टम है, वो जो स्मॉल और मीडियम बिजनेस चलाते हैं, जो छोटे व्यापारी होते हैं, वो लोग देते हैं रोजगार। जो अरबपति होते हैं, तीन चार अरबपति हैं हिंदुस्तान में, वो रोजगार नहीं देते। और जब नरेंद्र मोदी जी ने नोटबंदी की और जीएसटी, गलत जीएसटी लागू की, तो जो छोटे व्यापारी हैं, जो स्मॉल और मीडियम बिजनेस चलाते हैं, जो देश को रोजगार देते हैं, उनकी रीढ़ की हड्डी टूट गई। और सच्चाई आज ये है कि देश अगर चाहे भी अपने युवाओं को रोजगार नहीं दे सकता। तो सबसे बड़ा मुद्दा देश के सामने ये है। दूसरा मुद्दा महंगाई है। इंटरनेशनल मार्केट पे पेट्रोल और डीजल के दाम ऊपर जाएं या नीचे जाएं, हिंदुस्तान में पेट्रोल और डीजल के दाम ऊपर ही जाते हैं। चाहे कुछ भी हो जाए, इंटरनेशनल मार्केट में तेल के दाम गिर जाएं, मगर उसका फायदा हिंदुस्तान के गरीब लोगों को नहीं मिलता। फायदा तीन चार बड़े उद्योगपतियों को मिलता है। आपको याद होगा यूपीए के समय पेट्रोल के दाम साठ रुपए के थे, याद है आपको? याद है? ठीक है, साठ रुपए के थे। आज क्या है? आज एक सौ सात रुपए। तो आपको यह सवाल पूछना है कि ये जो पैसा है जो आपके जेब में से निकल रहा है, ये कहां जा रहा है? ये किसकी जेब में जा रहा है?
ये देखिए भैया, देखिए आपको ये ये सब व्यापारियों के जेब में नहीं जा रहा, क्योंकि जी एस टी नोटबंदी ने व्यापारियों के जेब में से पैसा निकाला। ये चुने हुए दो तीन पांच लगा लो, ये चार पांच उद्योगपति हैं हिंदुस्तान में, इनको सब एयरपोर्ट मिलते हैं, रेलवे रेलवेज इनको मिलेगी, प्राइवेट ये B H E L, H L, ये सब जो सरकारी कंपनियां हैं एक एक करके इनको मिलेंगी। इंफ्रास्ट्रक्चर का काम ये करते हैं, अनाज का स्टोरेज का काम ये करते हैं, बिजली का पावर जनरेशन का काम ये करते हैं। तो सारा का सारा फायदा इन्हीं चार पांच लोगों को जाता है। आजकल प्रधानमंत्री जी सेना की बात करते हैं, जो भी कॉन्ट्रैक्ट्स, हथियार के कॉन्ट्रैक्ट्स हैं, वो सारे के सारे इन्हीं चार पांच लोगों को जाते हैं। तो पूरा का पूरा फायदा चार पांच लोगों को हो रहा है। वो लाखों करोड़ रुपए कर्जा ले सकते हैं, उनका एक सेकंड में कर्जा माफ हो जाता है। और अगर हमारा किसान पचास हजार रुपए का कर्जा माफ करना चाहे, एक लाख रुपए का कर्जा माफ करना करना चाहे, तो ये लोग उसका कर्जा नहीं माफ कर सकते। हमने आपसे वायदा किया था, आपको याद होगा कि किसानों का कर्जा माफ होगा, याद है आपको? किया ना? तो जो हम कहते हैं हम करके दिखा देते हैं। हमने कहा था किसानों का कर्जा माफ होगा, बाईस लाख बाईस लाख किसानों का बाईस लाख किसानों का कर्जा माफ किया। आज हम चाय पी रहे थे सुबह, किसान के घर में हमने चाय पी, किसान आया, मुझसे गले लगा और मुझसे कहा कि राहुल जी, आपने हमारा कर्जा माफ किया, आपने हमने हमारी जिंदगी बदल दी, इसलिए मैं आपको दिल से धन्यवाद करता हूं। और ऐसे बाईस लाख लोग हैं, बाईस लाख लोग हैं, आठ लाख किसान हैं राजस्थान में जिनको बिजली का बिल देना नहीं पड़ता, एक रुपया नहीं देना पड़ता। और चिरंजीवी योजना के बारे में तो आप जानते हो, जानते हो अट्ठाईस लाख बेनिफिशरीज को दस लाख रुपए का बीमा, कोई भी बिल्कुल फ्री, कोई भी ऑपरेशन करवाना हो, दिल का ऑपरेशन करवाना हो, कैंसर का इलाज करवाना हो, ट्रांसप्लांट करवाना हो, राजस्थान में आपको फ्री में कर, करवाते हैं हम लोग। और पहले गांव में मनरेगा होती थी, राजस्थान पहला स्टेट है जहां पे अब शहरों में हम मनरेगा जैसी योजना लाए हैं। ठीक है, मगर तो तो हम जो कोशिश कर सकते हैं, ये काम हमने छत्तीसगढ़ में भी किया, मध्य प्रदेश में भी किया, पंजाब में भी किया था। हम जो कर सकते हैं हम करते हैं। मगर दुख की बात है कि जो दिल्ली की सरकार है वो गरीबों पर, छोटे व्यापारियों पर, किसानों पर, मजदूरों पर चौबीस घंटा आक्रमण करती है। मैं आपको एक और उदाहरण देता हूं, आपके स्टेट का उदाहरण देता हूं। यहां पे आपका सिंचाई का प्रोजेक्ट था, तेरह डिस्ट्रिक्ट्स में पानी देने का, B R C, E R C, E R C sorry, ठीक है, ईस्टर्न राजस्थान कनाल प्रोजेक्ट, जिससे तेरह डिस्ट्रिक्ट्स को सिंचाई का और पीने का पानी मिलता। स्टेट की सरकार ने नौ हजार पांच सौ करोड़ रुपए इस प्रोजेक्ट के लिए अलग रखे। अब प्रधानमंत्री ने वायदा किया था कि इसी प्रोजेक्ट को वो नेशनल प्रोजेक्ट बनाएंगे। कितनी बार किया था वायदा? दो बार अपने भाषणों में हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री ने राजस्थान के तेरह डिस्ट्रिक्ट्स को वायदा किया था कि ये जो सिंचाई का प्रोजेक्ट है इसको हम नेशनल प्रोजेक्ट बनाएंगे और जल्दी से जल्दी इसको हम पूरा करेंगे। उन्होंने उसको कैंसिल कर दिया। और अब जब राजस्थान की सरकार अपने पैसे से प्रोजेक्ट को बनाना चाह रही है तो हमारे हमारी सरकार को प्रोजेक्ट बनाने से रोक रहे हैं।
तो ये है हालत। और नफरत और हिंसा के बारे में तो आप हर रोज देखते हो। देश को बांटने का काम करते हैं, भाई को भाई से लड़ाने का काम करते हैं, नफरत फैलाते हैं। तो ये तीन लक्ष्य हैं यात्रा के: नफरत और हिंसा के खिलाफ खड़ा होना, बेरोजगारी महंगाई के खिलाफ खड़ा होना, और जो हमारे गरीब लोग हैं, किसान हैं, मजदूर हैं, छोटे दुकानदार हैं, बेरोजगार युवा हैं, उनकी बात सुनना और समझना। देखिए, अभी मैं मैंने दस मिनट भाषण दिया है, गहलोत जी ने पांच सात मिनट बोला, सचिन ने पांच सात मिनट बोला। सुबह छह बजे से हम पैदल चल रहे हैं, घंटों घंटों चले हम। हम बोलते नहीं हैं, हम आपकी बात सुनते हैं। हमारे पास जो भी आना चाहता है आ जाता है, चाहे वो किसान हो, युवा हो, माताएं बहनें, मनरेगा के मजदूर, छोटे दुकानदार, जो भी इन सड़कों पे हमें हमसे बात करना चाहते हैं आ सकते हैं, आ जाते हैं। देखिए ये लड़की हाथ उठा रही है, इससे जाके अभी हम बात करेंगे। जो भी बात करना चाहता है आता है, हम प्यार से उनकी बात सुनते हैं, सात आठ घंटे सुनते हैं और फिर अंत में अपनी बात पंद्रह मिनट के लिए रखते हैं। आपने आपने इतना समर्थन दिया, इतना प्यार दिया, मैं आपको मतलब बता ही नहीं सकता हूं। और सिर्फ राजस्थान में नहीं, हर स्टेट में मैं आपको बता नहीं सकता कितने लोगों ने हमारी मदद की, कितने लोगों ने पानी दिया, कितने लोगों ने चाय पिलाई, कितने लोगों ने जो हमारे लोग गिरे, किसी को चोट लगी, कितने लोगों ने मदद की, पट्टी बांधी, अस्पताल तक ले गए। तो पूरे हिंदुस्तान ने इस यात्रा की मदद की है, प्यार दिया है। तो इसके लिए मैं आपको दिल से धन्यवाद करना चाहता हूं। और आपका एक बार फिर रात के समय आप आए, एक बार फिर आपको इसके लिए भी धन्यवाद करना चाहता हूं। नमस्कार, जय हिंद।